हुआ है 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 गाइस गुड इवनिंग एवरीवन कि सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार इस्टेडी मेडियम चैनल है तो सेशन इस्टाइट हो चुकी है हमारा यह क्लास रात नौ बज़े चाहती है आप सभी को पता होगा तो सभी लोग फटाफट पहले लाइक कर दें और जो पहली बार हमारे चैनल मा आया है चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आपको पता चलेगा यह नर्सिंग का बेस्ट चैनल आपको कंटिनुवसली क्लासेस मिलेगी जब तक आपका एक्जाम नहीं हो जाता है और हम एक स्रीज चला रहे हैं डेली रात नौ बज़े सेसन जिसमें हम लोग चुने हुए क्वेस्टेंस लाते हैं सेलेक्ट करकर करके जो आपकी एक्जाम के लिए वेरी इंपोर्टेंट सावित होता है तो अगर यह पुरा सीरीज आप देखते हो हमारे साथ एक्जाम तक बने रहते हो तो आपका बहुत ज्यादा क्वेस्टेंस आपके एक्जाम में यहीं से देखने को मिलेगा ओके इसके अलाबहा अगर आपको पेड कोर्स लेना है अच्छे से चैप्टर वाइस क्लासेस दिख जाएगी तो उसको जाके आप डाउनलोड करके अपना जो कॉर्स है वह परचेज कर सकते हैं बहुत ही सस्ती आपको मिलेगी पूरा एक साल तक का उसके अलाबहा हमारे एप में 12000 क्वेस्टेंस बैंक ठीक है यह सबसे इंपोर्टेंट जो आपको कहीं भी द बनाया गया है और यह आपको हमारे आप में मिलेगा अगर आप इसको पढ़ लेते हो तो गैरेंटी है कि इस से बाहर एक भी क्वेस्टेंस नहीं पूछेगा ठीक है अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे आप कॉल या वाट्सअप कर सकते हो और डारेक्टली यह पीडि सभी को वेलकम तो हम लोग करते हैं क्लास को स्टार्ट और इस क्लास के एंड में एक छोटा सा टेस्ट लेंगे तो ध्यान से क्लास को देखना ठीक है चलिए तो पहला क्वेस्टेंस को बढ़ते हैं तो पहला क्वेस्टेंस आपके स्क्रीन प्या चुका है जिवानों के गुण सुत्रों की संख्या कितनी होती एक दो तीन चार है कि सु कमोन एंसर दीजिए हाँ सभी को गूड इवनिंग वेलकम सभी को सेशन अगर पसंद आये तो लाइक कर दीजिएगा और जितने भी फ्रेंड सब के साथ सेर जरूर कीजिएगा ठीक है जितना ज़्यादा आप लोग सेर करोगे क्लास उतनी ही तगड़ी होने वाली है और उतना ही ज़्यादा क्लासेस लगेगी अभी एक क्लासेस हो रही है अगर स्टुडेंट बहुत ज़्यादा आप लोग सेर कर देते हो तो क्लासेस की संख्या दीन में दो हो जाएगी और उस इसका एंसर देंगे सब्सक्राइब को है विल्कुल अ करेक्ट है यह भी टोग एकदम बिल्कुल करेक्ट एक डे रही है जीवानों की गुंशुत्र। कि जो संख्या होती वो एक होती है वे जीवानु में सिर्फ एक ही गुंसुत्र पायं यह बहुती सांदर कोशन से ठीच है को सभी नौट कर लेंगे बहुत अच्छा questions है, आगे बढ़ते हैं, next questions की और, next questions है, वे जिवानु जो refrigerator में भी जिन्दा रह सकते हैं और अपना जो विशाक्त पदार्थ हैं, वो उत्पन कर सकते हैं, उस जिवानु का नाम आपको बताना, इकोलाई, कॉलेस्टेडियम, बोटुलिनम, सालमोनेला या फिर स्ट्रेप्टो, कोकस, फिकलिस, तो यह सभी जिवानु के नाम हैं, और आपको बताना है कि कौन सा जिवानु है, जो refrigerator की इतनी ठंडी होने के बावजुद भी वो जिन्दा रह सकते हैं, और अपना काम कर सकते हैं, हाँ, बिल्कुल सही है, प्रियान सेग्रम करेक्ट है, बिल्कुल, रोभी पटल करेक्ट है, डुग्गू, बेरी गुड, बेरी नाइस, परसाथ, मारकम, सर, पिछली बार, तहां, ओके, तो इसका correct answer हो जाएगा, आप्शन B, कॉलेस्टेडियम, वेर्टूलम, ठीक है next questions के बढ़ते हैं, और next questions है, कुछ समय पहले तक, जब refrigerator नहीं होते थे, तो दिन में, दो तीन बार दूद को गरम किया जाता था, और ताकि वो फटे नहीं, तो ऐसा क्यूं किया जाता था, option A, दूद की protein को विक्रित होने से रोकने के लिए, option B, लेक्टो वेसिलस जिवानों को मानने के लिए, option से दूद का पास्चरी करन करने के लिए, option लिए उप्रूक्त सभी के लिए, जब पहले refrigerator नहीं हुआ करता था, तो भी दूद को हम लोग 2-3 दिन तक अगर रखना चाहते थे, तो बीच बीच में पूरा गरम करते रहते थे, हर एक 4-5 घंटे बाद एक बार गरम जरू करते थे, ताकि दूद 2-3 दिन तक आराम से टिक जाता था, ऐसा इसलिए होता था, ऐसा इसलिए possible हो पाता था, ताकि उसमें जो भी लेक्टोवेसिलस जिवानों बनते थे, उन्हों गरम करने पर मर जाते थे, ठीक है, और उसको कंटिनूसली मारने की वज़े से क्या होता था, रेफ्रिजरेटर में, रेफ्रिजरेटर ना होने के बावजुद भी दूद नहीं फटता था, तो दूद के फटने का रिजन क्या होता है, लेक्टोवेसिलस जिवानों, अगर वो दूद में परजन रहेंगे, तो वो दूद को फटा देते हैं, तो उसको अगर आप टाइम टो टाइम मारते रहें, तो वो कभी दूद को फटने नहीं देगा, तो एंसर क्या हो जाएगा, आप्शन B, ठीक है, ये क्वेस प्रिवेस क्लासिस में, पूछा गया था, रेपीडेट क्वेस था, नेक्ट क्वे जिवानू, या फिर पैट्रिफाइंग जिवानू, देखो, क्वेस बहुत अच्छा है, आप्शन में आपको कन्फूजन हो सकता है, लेगिन कन्फूज नहीं होना है, ठीक है, जो जिवानू वायू की नैट्रोजन को नैट्रोजन ही पदारत में कनवर्ट कर सकते हैं, उस पहुच्छ पायें, ठीक है, चलिए इसका अंसर देंगी, क्वेस्चन नमबर फोल और एंसर बिल्कुल सही आया, सिवानी, वेरे गूड, करेक्ट अंसर है, रूवी पटेरिल भी करेक्ट है, चलो, वेरे गूड, तो करेक्ट अंसर क्या आएगा, करेक्ट अंसर जो आएग हुआ आएगा नाट्रोजन फिक्सिंग जिवानू नाट्रोजन फिक्सिंग जिवानू ठीक है जिवानू जो वायू की नाट्रोजन को नाट्रोजन पदारत में कनवर्ट करता है ऐसे जिवानू को नाट्रोजन फिक्सिंग जिवानू बोलते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं कि एट्राइकस ओप्शंसि मॉनो ट्राइकस और ऑप्शंडी एमफिट्राइकस बहुत अच्छा कोश्चन से जिवानुओं के दोनों सीरों में अगर कसा भीकाय पाये जाती है है च्छा-स भी कहीं क्या होती ह्यो पहले बता तर फ्लरेज़ीला फ्लरेज्शीला एकसीजल कर सकत है med एकदम हाँ बहुत अच्छा कोश्चंस है और सीवानी मिस्स रहा है एकदम करेक्ट एंसर दे रही है एकदम करेक्ट है वेरी बहुत अच्छा कोश्चंस का बहुत अच्छा एंसर आ रहा है रुबी पर टेल करेक्ट है तो इसका करेक्ट एंसर हो जागा option D Amphitricus Amphitricus ठीक है दखो ये questions एक खुद में बहुत ही तगड़ा questions इसको सभी लोग नोट कर लेंगे या फिर स्किन सौर्ट ले लेंगे ठीक है जो जीवानु के दोनों सीरों में फ्लैजिलम पाई जाएगी वह जीवानु Amphitricus कहलाएगी ठीक है बहुत अचा questions है आगे बढ़ते हैं नेक्स question से विसानु जनित रोग कौन से आपको वल्क में option मिलेंगे तो कौन सा option में सभी रोग एक वाइरस से होता है ठीक है option A, influenza, missiles, mumps, option B, chickenpox, smallpox, option C, polio, hydrophobia, and option D, सभी कौन सा वाइरस से होने वाला बिमारी है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है option को ध्यान से देखिएगा गोर फर्माईएगा उसके बाद ही answer दीजेगा ठीक है मैं पहले बता रहा हूँ इसके option में आपको ध्यान देने की जुरत है सिवानी जी बिल्कुल एक बद ध्यान देखे फिर से एक बाल एकदम सही है अब सही है हाँ बिल्कुल अब correct आ रहा है Ruby पटल very good समझ माग या गलती नहीं होगा बिल्कुल नहीं होगा देखो वाइरस से क्या क्या रोग होता है influenza होता है बिल्कुल होता है measles होता है बिल्कुल होता है mums होता है chicken pox तो होता ही है smallpox भी होता है उसके बाद पॉलियो यह भी वाइरस से होता है और हैंटरो फोविया जो कुत्ते के कादर्स होते यह भी होता है तो यहाँ पर जितने भी option है सभी के सभी वाइरस जनित रोग हैं एक साथ आप इसको नोट डाउन कर लेंगे वाइरस से यह सभी रोग होते हैं इसका एंसर हो जागा option D इन में से सभी next questions क्यों बढ़ते हैं और next question से natrifying जिवानू क्या करते हैं अम्या योगी को का nitrate में परिवर्तन option with nitrate का nitrogen में परिवर्तन option c nitrogen का nitrate में परिवर्तन या फिर co2 का carbohydrate में परिवर्तन जो nitrifying जिवान होते हैं वो mostly क्या करते हैं तो यह questions भी हमने एक बार explain किया था तो अगर आप वो classes देखे होंगे इससे पहले वाले के पहले वाले classes में मैंने इसको बताया था ठीक है हां बिल्कुल सिवानी वेरे गूड हां डुग्गु वेरे गूड मैंने इसको बताया था ठीक हां डुग्गु करेक्ट हैं कि नइस ओनी सिवानी देखो इसको मैंने अच्छे से बताया हुआ था कि न्याट्रिफाइंग जो जिवानूं होते ने वो एक्षोली नाट्रेड में तो परिवर्थन करता है लेकिन किसको किसको अमोनिया को अमोनिया को क्या करेगा नाइट्रेड में परिवर्तित करेगी नाइट्रिफाइंग जिवानु को काम होता है नाइट्रेड में परिवर्तन करना और वो अमोनिया गयास से वो नाइट्रेड में परिवर्तित करती ठीक है तो अमोनिया को नाइट्रेड में परिवर्तित करेग ओके अमोनिया को याद रखना हाँ यह कोश्चन्स पूछेगा अमोनिया कोई कनवर्ट करेगा ठीक है चलो आनंद कुमार गुड़ी इवनिंग वेलकम आनंद रूबी वेरे गूड सिवानी ओके चलो आगे बड़े को नेक्ट्स कि ऑर रूबें द Bohबनिया ओका ठीक है अपस piss करने कि योगिता वाला जिवानू कोह्चा है ठीक है आ अपसान ए है सिट्वेक्टर आप सनबी राजो बिअमं अप्शान्स त्रेप्र और कोकस और आप्सानि कॉलेस्ट्रेटियू सोतंत्र रूप से अनाक्सी जीवी होता है और नैट्रोजन फिक्सेशन करने में सच्छम होता है वो कौन सा जीवान होता है नहीं ध्यान से देखिए क्वेश्चन से एक बर और देखिए सोतंत्र अनाक्सी जीवी होता है नैट्रोजन फिक्सेशन करने में मदद करता है क्या होगा ससी राना सब होती है ससी राना प्लेलिस्ट में चेक कि आपको सब मिल जाएगा आनंद कुमर क्या हुआ विलकुर तो इसका सब्सक्राइब फिरेंज आ भी जाएगा क्यों नंग नेस्ट Christieस करें बढ़ते हैं सरक्रागे घोल से सिरका किस किर्या से बनता है सरक्रागे घोल से सिरका किस किर्या से बनता है option ने वैसिलस, सब्टिलिस, option B, अजिटो वेक्टर, option C, डिपलो कॉकस, and option D, वैसिलस, अजिटाई, सरकरा के घोल से सीरका किस प्रोसेस से बनता है? बिल्कुल सही स्विवानी करेक्ट है सची, सीवा आपका रॉंग है, हाँ बिल्कुल, देखो सरकरा के घोल से सीरका जो बनने का प्रोसेस होता है, वो है बैसिलस, एसी टाई, ठीक है, इसी प्रोसेस से सीरका का फॉर्मेशन होता है, ध्यान रखना है, बिल्कुल चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्ष कोशन्स की और, नेक्ष कोशन्स है, पर पोसी के डिने के साथ जब वाईरस का डिने संलगन रहता है, तो वो अवस्ता क्या कहलाती है, ध्यान देगिएगा, इस कोशन्स में पहले बता रहा हूँ, यह जो कोशन्स है, यह कोशन्स बहुत ह पर पोसी के डिने के साथ जब वाईरस का डिने संलगन होता है, तो वैसी अवस्ता होती है, फाइकोपेज, साइनोफेज, प्रोफेज या काईफेज, यह कोशन्स बहुत है, पर पोसी के डिने के साथ जब वाईरस का डिने संलगन होगा, तो वैसी अवस्ता क्या कहलाएग सिवा सिरकावार है मेरा नाम से ऐखेट खेट है तो यह पर पॉशी के डियाने के साथ जो वायरस का डियाने से अलगन रहता है तो वह अवस्ता कहलाती प्रोफेज ठीक है प्रोफेज पुछ सकता है यह questions कर लेना तो फ३र है थिकर आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोशंस की और नेक्ष कोशंस‐ जीवानुओं मैं सौशन क्रिया का स्थन कह प graphics देखो यह भी वे वेरी इंपोर्डंट है जिवानों के सौसन किरिया का इस्तर कहा होता है सारे questions को ध्यान से सुनिएगा क्यूंकि last month मैं टेस्ट लोगा और questions पूछूंगा आज के जितने पूछे गए questions message और जो उसका answer देगा correct और fast वो होगा आज के class का winner ध्यान दीजेगा जिवानों में सौसन किरिया का अस्थान जो होता है वो कौन सा होता है देखें इसका answer क्या आता है सिवानी very good आनंद जी आपका रुख रहे है सिवानी correct है very good very good Ruby Patel very good very good तो जिवानों में जो सौसन किरिया होती है वो मिसोजोम्स में होती है तो यसका answer हो जागा option D ठीक है mitochondria जो होती है वो वो भी सौसन का ही स्थाल होता है लेकिन किसका होता है तो आप बोलोगे यूखेरियोटिक सेल का ठीक है यूखेरियोटिक सेल का और मिसोजोम्स में प्रोकेरियोटिक सेल क्योंकि जो जिवानों होते है वो प्रोकेरियोटिक में आते हैं यूखेरियोटिक में नहीं आते हैं ओके चलो आगे बढ़ते हैं यह questions very important था ठीक है आगे बढ़ रहे हैं कुन सा कथन सही है पहला कथन क्या सभी जिवानु सव पोसी होते हैं आप्शन वी सभी जिवानु विविद पोसी होते हैं आप्शन से सभी जिवानु प्रकास तंसलेसी होते हैं और अधिकतर जिवानु विविद पोसी परंतु कुछ सव पोसी होते हैं ध्यान से अंसर दीज वेक्टिरिया के बारे में बात हो रहा है और वेक्टिरिया का जो नेचर होता वो किस परकार का होता ये पुछा गया है ठीक है सिवाने जी वेरे गुड आनन्द क्या हुआ आनन्द कोई आप नहीं बूलाए ठीक है चलिए इसका एंसर देंगे सभी बिल्कुल कौन सा कथन सही है तो वेक्टिरिया में जो वेक्टिरिया में मैक्सिमम वेक्टिरिया अगर आप देखोगे विवेद पोसी होता है ठीक है लेकिन कुछ वेक्टिरिया सभ पोसी होता है और कुछ में कौन आएगा पहले तो देख लिए यह option आपका सही होने वाला है जो कुछ वेक्टेरिया यहाँ पे बोला जा रहा है कुछ वेक्टेरिया जो है वो आपका सोपोसी होगा तो यह कौन सी वेक्टेरिया का बात हो रहा है तो यह साइनो वेक्टेरिया का बात हो रहा है नील हरित सेवाद तो वो सवपोसी होता है जबकि वो भी एक वेक्टिरिया है उसके वज़े से कुछ वेक्टिरिया को सवपोसी माना गिया और बाकी जितने भी बचते हैं सभी विविद पोसी के अंडर आते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ें नेक्ट कोशन की और बिलकुल नेक्ट कोशन से बोटूलिज्म क्या है बोटूलिज्म क्या है एक परकार का भोजन दूसर जो जीवानों द्वारा होता है option B मनुस में परजीवी जीवानों जनित रोग, option C विविन जीवों का रोग and option D पादपों में विशानों के कारण रोग तो बोटूलिज्म क्या होता है बोटूलिज्म क्या होता है हाँ बेलकुल सिवान एक दम करेक्ट है बिल्कुल डुगवा, blue, green, algae बिल्कुल सही है, ruby, patel, very good सिवाने, very good, ruby, patel, सभी का सही है correct तो बोटूलिज्म क्या है ये वैक्टरिया से होने वाला है भोजन में टॉक्सिक जो आ जाता है टॉक्सिन वहीं बोटूलिज्म कहला आता है तो एक परकार का भोजन दूसन होता है जो की जिवानों दुवारा होता है एक परकार का भोजन दूसन होता है जो की जिवानों दुवारा होता है और इससे बचने के लिए भोजन को रेफ्रेजरेटर में रखा जाता है ठीक है ताकि यह भोजन दूसन न हो पाए ओके तो इसी को बोला जाता है चलो सभी कसा ही ता वेरी गुड आगे बढ़तें नेक्ट कोशन्स के और नेक्ट कोशन्स है जिवानु जो मिर्दा की उरवरता को कम कर देता है वो क्या है वो कौन से जिवानु है जो मिट्टी का फर्टिलिटी पावर को कम कर देता है उसका नाम बता है एजिटो वेक्टर, नाइट्रो वेक्टर, वैसिलस, दिनेट्रिफिकेंट या फिर नाइट्रो सॉमनस जो मिर्दा की ओरवर्था को कम कर देता है वो कौन सा जिवानू है बेख्व वेरी गूर्वर्वब स म्यांच फॉर्वब रभ देलिय ligeवाद्व खेंगेगेद्शन परेंगेद्ट करेक्ट है ठीक है तो इसका देखो करेक्ट एंसर जो होगा न एक्चुलिए देखो यह ध्यान दो यहां पर कोश्चन्स में यह एंसर छुपा हुआ है मिर्दा की फर्टिलिटी जो उर्वर्ता होती है उसको कम किया जा रहा ठीक है मिर्दा की उर्वर्ता को कम कर रहा है तो कम करना इसलिए डी नाट्रिफिकेंट यह वर्ड आएगा डी नाट्रिफिकेंट मिन्स कम कर रहा है नाट्रिफिकेंट मिन्स बढ़ाना डी नाट्रिफ ट्रीकेंट। ठीक है। ऑफचिन सी विल भी तर्ट एंशर ठीक है। सब्कित सम्झमाग गया। Option c आगे बढ़ते हैं। नेक्ट कुस्टन से जीवानों में सब्से प्रत्तिरोधी अवस्था कौन सी होती है। कैप्सिल युक्त काई को सिका। Option B, Andospore, Option C, Merozygote and Option D, नई दुई विवाजित कोशिका. जिवानों में सबसे प्रति रोधी अवस्ता कौन सी होती है? जिवानों में सबसे प्रति रोधी अवस्ता कौन सी होती है? जीवानों सबसे प्रतिरोधियावस्ता कौन सी होती है बिलकुर तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा आप्शन भी एंडोई स्पोर एंडोई स्पोर जो होगा इसमें आप देखने सबसे ज्यादा इसमें सबसे ज्यादा प्रतिवोधिया प्रति अवस्ता क्या एंडोई स्पोषन से स्वतंत्र जीवानू जो वायू मंडल की नैट्रोजन फिक्सिंग करने में छमता रखता है वो स्वतंत्र वेक्टरिया का नाम बताना है जो वायू मंडल की नैट्रोजन को डारेक्ट वो फिक्सिंग करने में साहिता करता है यह मतलब नाइटरोजन को स्तिर करने में सहीता करता जो मिठ्टी में पाएता उसका नाम बताएं इस डाफ्रोकोकस या फृण में से कोई नहीं अब इसका answer बताना है जो आप लोग पिछला वाला questions में answer दे रहे थे अब यहाँ पे उसका answer होगा ठीक है बिल्कुल Ruby Patel बिल्कुल हाँ जो पहला वाला questions में आप लोग answer लगा रहे थे एक्चुली उसका answer यहाँ पे आपको सही fit होगा ठीक है जो सोतंत्र जिवान होता है वाई मंडल से डायरेक्ट वो नाइट्रोजन को fixation कर सकता है उसका नाम है azito vector तो जिनका भी option a answer आ रहा है बिल्कुल साही है हाँ बिल्कुल हाँ वेरी गुड आगे बढ़ते हैं नेक्ट question से जीनो फोर नाम है जीनो फोर नाम है यू केरियोर्स के डियने का option भी जीवानू की डियने का option C डियने द्रसो फिला के जिन्स का अफसंडी न्यूरोस्फोरा की जिन्स का जीनो फोर नाम है जीनो फोर नाम है जीनो फोर किसका नाम है जीनो फोर किसका नाम है देखो ध्यान से अंसर देना क्वेश्चन्स अच्छा है जीनो फोर किसका नाम है बिल्कुल रोगी पटेल वेरे गोड़ तो जीनो फोर जो होता वो जीवानों के डीने का ही नाम होता है जीवानों का जो डीने होता है उसी को जीनो फोर बोलायाता है ठीक है अच्छा कोश्चन्स है चलो आगे बढ़ते हैं नेक्ष्ट कोश्चन्स है ग्राम पोजिटिव जीवानों में कोसी का भीति किसकी वर लिपीट्स और प्रोटीन की और यह वेरी इंपोर्टन कोश्चन्स है नोट कर लो जितना भी कोश्चन्स लाते हैं एकदम स्लेक्ट करके लाते हैं आपके एक्जाम में डायरेक्ट परहार करेगा यह सारे क्वेश्चन्स तो इस भी नोट कर लो अपने नोट बूक में लिख लो या फिर इसकी शूर्ट ले रेना ग्राम पोजिटिव जीवानो में कोशी का भित्ती किसकी बनी होती है 200 परसन यह पूछेगा आपके एक्जाम में ठीक है एकदम करेक्ट सिवानी एकदम बहुत ही सांदार अंसर वेरी बुड चलो सभी लोग इसका स्क्रिन स्वार्ट लेंगे ठीक है इसका आंसर हो जाएगा मियूरीन ओके मियूरीन जो तो ग्राम पोजिटिव जीवानों की कोशी का भित्ती मियूरीन से ही बनी होती है बहुत ही सांदार कोश्चन से पूछेगा रूभी पट्टेल वेरे गुड वेरे नाइस अंस आगे प्राइजोबीयम एकिटोभेक्टर नाइट्रोभेक्टर या फिर कॉलस्टेडियम जो मैंने साइनव बैक्तर या कौन सा अगर आपको पता है तो इसका अंसर भी ओहीं होगा कौन सा जिवानों सौभ़ कौन सा जिवानों सउप उस्पल्सी होते है और वो सौप उसी में को आते हैं साइनो वेक्टरी आते हैं नील हरित सेवाल जिसको आप लोग बोल रहते हैं तो यहां पे चार ओप्सें जो दिया हुआ उनमें से एक नील हरित सेवाल है और अगर आप उसको खोज लिए हो तो इसका एंसर भी वहीं होगा बताएं बहुत सिंपल क्वेश्चन से बहुत आसान है देखिए नील हरित सेवाल यहां तक आपको पता चल गया है कि नील हरित सेवाल जो होते हैं वहीं स्वापोसी होते हैं जिवानों में से नील हरित सेवाल ठीक है और यहां पे नील हरित सेवाल कोन है तो यहां पे ब्लू, ग्रीन, एलगी है, और यह जिवानु है, जो सोपोसी होगा, नाइट्रो वेक्टर, ठीक है, जो मिर्दा में और वरवरपता को बढ़ाता है, उपजायू छमता को इंक्रीज करता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स कोशन के और, नेक्स कोशन से, जीवानु में सोचन कारी एंजायम्स कहां पाए जाते हैं, जो सोचन, सोचन करने का जो एंजायम्स होता है, वो कहां पर पाए जाते हैं, जीवानु में, कोशी का जिल्ली, कोशी का द्रब, माइट्रो कॉंड्रिया या फिर राइवोजोम्स, चलि अच्छा कोशन से, विल्कुल, स्रिवाने जी एकरम करे टेंस डारा, रुवी पटेल, वेरी गुट, वेरी नाइस, तो एंसर हो जाएगा, ओप्षन एक, कोशी का जिल्ली, ठीक है, जीवानु में, जितने भी सोशन का काम होता है, वो कोशी का जिल्ली में ही होता है, क्योंकि जिवानों के अंदर माइट्रो कॉंडिया नहीं पाय जाता है तो अगर माइट्रो कॉंडिया नहीं पाय जाएगा तो वो सौसन का काम जिल्ली में ही वो निप्टा लेती है ठीक है तो कोसी का जिल्ली में सोसनकारी enzymes भी वहीं पर पाया जाएगा चलो अब लेते हैं हम लोग छोटा सा test देखते हैं आज के जितने भी questions में से सभी questions अब के दिमाग में बैठा है कि नहीं बैठा है उसको check करने का यह तरीका है तो अभी जो मैं questions पूछूंगा वो अभी तक जितने भी questions में ने पढ़ाया उनी में से एक होगा ठीक है और आपका answer देना जो correct answer देगा और पहले answer देगा वहीं आज के class का विजयता बनेगा तो questions है जिवानों की सोसन किरिया कहां पे संपन होती है जिवानों की सोसन किरिया कहां पे संपन होती है जिवानों की सोसन किरिया इस्थल का नाम बताना नहीं मिले है क्यों कभी हमने questions को बताया आपके दिमाग में कितना फीड़िवा वो देखना है cell membrane ये नहीं होगा सिवानी मैंने अभी जो questions बताये वो क्या था काम होता है वह वहांपे होता है लेकिन सौसं करिया इस्थल मैं पूछ रहा हूँ इस एक तरफ आप समझे लो कि जो सेल मेंम्रेन आप बोर रहा है वो तो पूरा एरिया हो गया हैं लेकिन उसमें कहाहां कितना आप जांके जो अब सेल मेंबریन की बात कर रहे हो सेल मेमरेन तो पूरा एरिया हो गया जहां पर सॉसन की किरिया को वो अंजाम दे रहा है लेकिन एक्चुली सॉसन की किरिया सतल कॉन सा है है को कौन सका इस्तल पर वो काम हो रहा है इस के विलकूल रुबी एकदम करेक्ट यहां विलकुल रूबी जी अपका एकदम करेक्ट इसमार एंसर को बीजी ठीक है मिसो जोम्स तो रूबी जो है इस questions का winner गोसित होती है ठीक है अब एक और chance मिलेगा एक और questions में पूछने वाला हूँ अब देखते हैं इसका winners कौन लेता है तो next question से gram positive जिवानू की sell वाल किसे बनी होती है gram positive जिवानू का sell वाल किसकी बनी होती है कोसी का भित्ती किसकी बनी होती है Ruby Patil again correct very good perfect Ruby Patil एकदम very good सिवानी आपका भी सही लेन first answer वाले को ही हम लोग winner घोसित करते हैं तो इसका correct answer हो जागा Murin ठीक है Murin और Ruby Patil ने दोनों ही questions का answer एकदम पहले और सटीक दिया इसलिए आज की class का जो winner है वो है Ruby Patil ठीक है thank you very much तो इसी तरह हम लोग daily रात नोबजे classes लेंगे सभी लोग हमारे साथ जरूर जूड़ना और जितने भी आपके friends सभी के साथ share जरूर करना पसंद तो आया ही होगा बिल्कुल तो like जरूर कर दीजेगा ठीक है और अगर आपको हमारा paid course join करना है तो हमारे app को पहले डाउनलोड कर लिजे आपका नाम है study medium ठीक है play store में मिल जाएगा या फिर इसका लिंक मैंने description box में दे रहा है वहां पर आप जाओगे तो आपको course दिखेगा बहुत ही सस्ता नाम मातर फी के साथ आपको पुरा पढ़ाया जाएगा एक साल तर एकदम chapter 1 से लेकर पुरा concept wise बताया जाएगा फिर concept बताने के बाद उसका objective questions लाया जाएगा फिर objective questions को तोड़ तोड़ के explain किया जाएगा फिर उसका PDF भी दे दिया जाएगा तो आपको लिखने के भी कोई जहनजट नहीं होगी उसके बाद doubt session लाया जाएगा फिर revision classes होगी ठीक है फिर test होगा फिर previous years होगा classes फिर mock set होगा इस तरह से इतने तरीके से हम लोग पढ़ने वाले हैं course में तो अगर यह course आपको join करना है तो फटा फटा हमारे एप में जाना ठीक है अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर call या WhatsApp करना आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा course बहुत ही सस्ती आपको मिलती हमारे एप में इसके अलावा आपको हमारे एप में एक questions bank मिलेगा जो कि आपको दुनिया में कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा मैं पहले बता दू कोई books में भी आपको नहीं मिलेगा वह 12,000 questions bank 12,000 objective questions bank है जिसको चुन-चुन के बनाया गया है एक एक questions को select करकर उसमें डाला गया है ठीक है और यह एक advanced level का questions bank है अगर आप इसको complete पढ़ लेते हो तो इससे बाहर एक भी प्रसंद नहीं पूछागा guarantee है तो सभी लोग इस questions bank को जरूर ले यह questions bank भी कहा मिलेगा हमारे app में ही मिलेगा और उसके लिए आपको इस number पर call या WhatsApp करना पड़ेगा ठीक है यह हमारा number है इस number पर call या WhatsApp कीजिए आपको questions bank के में भी पता चल जागा और course के बारे में पता चल जागा ठीक है छोटी मोटी एक price लगती है जो कि इसका cost बनाने का cost है वहीं लिया जाता है और कुछ नहीं ठीक है तो आप लोग आसानी से इसको ले सकते हो अगर आपको इस सेलेक्शन लेना है तो दोनों ही आप ले सकते हम लाल बटन दीग रही है उसको क्लिक कर लिए क्योंकि classes और live जो classes होती है वह आपको तभी प्रोवाइड होपाएगी जब आप सस्क्राइब रहोगे आपको तभी नोटिफिकेशन मिलेगी ठीक है इसके अलाब हमारा टेलीग्राम ग्रूप भी है जिसका नाम study medium उसको भी ज दाल देते हैं ठीक है तो classes कब होगी आपको कभी नहीं छूटे कर अगर आप सस्क्राइब रहोगे और टेलेग्राम से जुड़े रहोगे ठीक है ओके और सिवा क्या वह रहे है और अलब गाइस ठीक है और हां रही बात after classes entertainment की तो आप लोग डिमांड करो अगर आप लोग यहां तक पहुँचे हो पुरा classes को देखने के बाद तो आपको gift में एक entertainment तो मिली सकता है तो वो क्या होना चाहिए आप लोग खुद बताओ मॉर्निंग में क्या हुआ कितना बज़े वेरे नैस class थाइंक यू सो मच रूभी पटिल आपका भी वेरे नैस एंसर आया और ऐसे एंसर मैं expect करूंगा सभी student दे तो हमें बहुत बहुत अच्छा लगेगा तो एक entertainment के नाम पे छोटा सा सौंग हो जाएगा चार लाइन जो की इसको चार लाइन ने दो लाइन बोल सकते कि यह बहुत ही छोटा सा क्लिप है जिसको मैं आपके सामने गा के सुनाने वाला हूँ अच्छा लगे तो बिल्कुल सौंग हो जाए बिल्कुल मुझे पता था यहीं कमेंड आएगा तो यहीं कर रहे हैं सिवाने वेरी गुड वैसे आप लोग डिमांड है तो बता सकते हैं कुण सा सौंग आपके डिमांड पर ही गा सकते हैं अगर आप नहीं बताओगे तो कुछ भी जो दिमाग में आए रोबी पटेलिया सर नाइस ओसम सर वेरी गुड तो इससे तो गला खराब है लेकिन दो लाइन मैं आपके लिए गाना चाहरा हूं ध्यान से सुनिएगा हो चेहरा है या चांद खिला है जुल्फ घनेरी साम है क्या सागर जैसी आँखो वाली ये तो बता तेरा नाम है क्या थैंक यू सो मच हाई सर जी आपने तो दिल की बाते बोल दी नहीं ऐसा कुछ नहीं है सौंग है इसको बस सौंग की तरह ही लेना है दिल पर नहीं लेना है ठीक है तो यह तो बस आप लोग क्लास को एंड तक देखने का गिप्ट मिलता है जो कि रोज मिलेगा तो आप आपको प्रोवाइट करा सकता हूं ठीक है तो हमारा जो क्लासे से डेली रात नौब यह चलती है सभी लोग जॉइन होना और सभी को सेर करना जितने भी नए श्टूड़ना है चैनल को संस्क्राइब कर लेजेगा जादे जाते एक बाल लाइक कर देना ठीक है मिलेंगा कल सब्सक्राइब कर लोग सर मैं एक सोंग बोलू कौन सा पुगू बताओ अब एक ही तो होना चाहिए न डेली एक से ज्यादा अच्छा बताओ यह तो ही बात होती है जब आपका गला खराब रहत तभी ज्यादा डिमांड आता है कुछ कुछ खाए चेठ नहीं आए जाट दो बोगो जी यहां पर सिस्यादीस रूंग एवलेवल होता है और अलाव भी होता है इसके कर आवा कोई जीनल लेंगवेज अलाव नहीं होता है क्योंकि हमें सिर्फ हिंदी ही आती है और कोई लेंग्वेज समय आती नहीं है बिल्कल तो इसलिए ये हमें समझ में नहीं आ रहे है कौन सा सौंग और मैंने कभी सुना भी नहीं है तो अच्छा होगा आप कभी हमेरे टेलिग्राम ग्रूप में ये सौंग गा के भेज़ दें ताकि हम उसको सुन ले प्रिपेर हो ले फिर आपके सामने वो गाज़क थे ठीक है चलिए सर सिवा वो हमें नहीं आता ठीक है कुछ हिंदी में हो ता आप बोल सकते हैं कुछ हिंदी में कोई हो तो कमेंट किजिए शाय करेंगे मुझ लिका वो भी अलग लेंग्वेज करता है अभी मौंजवलिक आएगी तो फिर माहुल चेंज हो जाएगा और सौंग कैसा होगा समझ में ताता नहीं है ओके सिवा नहीं भजन हो जाएं सिवा वो रहें कोई भजन हो जाएं जाएं सीवा जी भजन जाए नो शुब corresponds सुनना चाहिए रात को ना ही पद्वम्रज हो जाएं सूनना चाहिए भजन भजन तो सुब potrzebagain ना is तके दोनों बैलेंस रहें सुबह भगान रात में भूतत ये न . कर दो कौन सा भाजन हमें नहीं है था बता तो तरजी कुछ फणी फणी में क्या फणी में क्या आप लोग बस कमेंट कर रहे हैं लेकिन सजेस्ट नहीं कर रहे हैं सजेस्ट करो कि तभी तो कुछ हो पाएजी हौरर सब्सक्राइब गुम नाम है कोई अभी रात की नीद नहीं उड़ाना है सभी का ऐसा सौंग नहीं सुनना चुए टुक कुछ जी नहीं तो फिर क्या होगा न कि रात की नींदे उड़ी जाएगी आप लोग सेश्ट नहीं कर रहे हो तो फिर कैसे होगा चलिए फिर कल ट्राइ करेंगे है ना कल सोच कहीज़ेगा और कमेंट कहीज़ेगा बिलकुल चलिए तो सभी को गुड़ नाइट सभा खेर मिलते हैं कल तब तक के लिए टाटा भाई भाई टेकर एव नाइस टेए झालिए झालिए